नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैंने मेरे चैनल पे रिसर्च किया तो मुझे पता चला कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, जैसे कि आप लोग सबसे ज़्यादा यूट्यूब पे क्या सर्च करते हो, सबसे ज़्यादा यूट्यूब पे सर्च करते हो कि आपका जो इंटरनेट है वो जल्दी ख़त्म हो जाता है और इसका कोई उपाय। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपना इंटरनेट जो है बचा सकते हो मोबाइल से, चाहे वो दिन का डेढ़ जी बी मिलता हो या फिर दो जी बी मिलता हो, आप कैसे जो अपना इंटरनेट बचा सकते हो। साथ में आपको ये भी चीज़ आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपना इंटरनेट ये चेक कर सकते हो कि कहाँ पे यूज़ हो रहा है। काफ़ी ज़्यादा लोगों को समझ ही नहीं आता कि उनका इंटरनेट जो है यूज़ कहाँ हो रहा है। जैसे कि आप मोबाइल का डाटा ऑन करते हो, पूरा दिन डाटा ऑन रहता है, लेकिन आप internet use ही नहीं करते हो और वो इंटरनेट ख़त्म हो जाता है। तो कुछ ऐसी मैं आपको सेटिंग बताने वाला हूँ जिससे आप जो है अपने डेटा को बचा सकते हो और अनवांटेड डेटा को खर्च होने से रोक सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, मोबाइल की स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम आ चुके हैं मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आपको मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लेना है, ठीक है। बहुत सारी जो सेटिंग है मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, तभी आपको सब कुछ जो है समझ आएगा। अब सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, नेटवर्क एंड इंटरनेट पर क्लिक कर देना, ठीक है। सबसे बड़ी सेटिंग आपकी यही है। इसके अंदर आपको सबसे पहले डाटा सेवर है, इसको आपको ऑन कर देना, ठीक है। इसको ऑन करोगे तो अनवांटेड जो डाटा है वो आपका काफ़ी हद तक जो कम हो जाएगा। उसके बाद आपको करना है नेटवर्क मैनेजमेंट पे क्लिक। इस पर क्लिक कर देने के बाद ऐसे कोई एप्लीकेशन जिस एप्लीकेशन को आप यूज़ ही नहीं करते हो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एडोब एक्सप्रेस को यूज़ नहीं करता, यहाँ पर इसको यूज़ नहीं करता, और उसके बाद एक बार मैं यूट्यूब भी आपको बंद करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर यूट्यूब को यूज़ नहीं करता, ठीक है। अब यहाँ पर मैं बैक चला जाऊँगा और उसके बाद अगर मैं यूट्यूब ओपन करूँगा ना तो यूट्यूब पे इंटरनेट नहीं चलेगा। यहाँ पर आप देख लीजिए, आराम से आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो इंटरनेट है वो नहीं चल रहा है, क्योंकि जो इंटरनेट का एक्सेस है वो मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है। ऐसे ही एप्लीकेशन, जो भी एप्लीकेशन आप यूज़ नहीं करते हो उन एप्लीकेशन का आप जो इंटरनेट एक्सेस है वो बंद कर सकते हो। तो सबसे पहले तो ये सेटिंग है, ठीक है। और दूसरी मैंने आपको बता ही दी है, डाटा आपको ऑन कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर डिस्प्ले रियल टाइम नेटवर्क पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको display real time network speed ये आपको ऑन कर देना है। इससे होगा क्या कि जैसे कि आपका अगर इंटरनेट बैकग्राउंड में यूज़ हो रहा होगा तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा डाटा की स्पीड की तरफ से। यहाँ पर आप देख लीजिए, फिलहाल मेरा जो इंटरनेट है वो यूज़ नहीं हो रहा है, तो बहुत कम के बी पी एस स्पीड में जो इंटरनेट है वो खर्च हो रहा है। अगर इंटरनेट कहीं यूज़ होता तो शायद यहाँ पर जो एम बी पी एस या फिर ज़्यादा जो है स्पीड जो बढ़ जाती। तो यहाँ पर आप देख लीजिए मेरा जो इंटरनेट है वो यूज़ नहीं हो रहा है। अब इसको हम कर देते हैं बैक। तो ये जो सेटिंग है ये मैंने आपको बता ही दी, इसे जो हमारा डाटा है वो एक्सेस नहीं होगा। उसके बाद हम करते हैं प्ले स्टोर को ओपन, ठीक है। प्ले स्टोर एक ऐसा चीज़ है जो हमें बिना बताए भी हमारा जो इंटरनेट है वो यूज़ कर लेता है। तो उसको कैसे बंद कर सकते हैं, इसके लिए आपको इस पर अपने फ़ोटो पे क्लिक करना है, ठीक है। अपने आईडी पे आ जाना है और उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको सेटिंग का आइकन भी दिखाई दे रहा है, तो आपको सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। अब सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको नेटवर्क प्रेफरेंस के आप ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर ऐप डाउनलोड है जो यहाँ पर ये देख लीजिए, ये ओवर एनी नेटवर्क पे क्लिक करना है। मतलब कि जैसे कि आपका मान लीजिए यूट्यूब पे पचास एम बी का अपडेट आया तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पर अपडेट कर लेगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, डाटा चार्ज में अप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ओवर वाईफाई ओनली या फिर आस्क एवरी टाइम यहाँ पर आपको कर देना है, ठीक है। आस्क मी एवरी टाइम ये आपको कर देना है। उसके बाद इसको भी यहाँ पर आप जो है अपडेट ऑन वाईफाई या फिर do not update आपको कर सकते हो, ठीक है। इस पर भी आप जो है do not play video. तो ये सब करने के बाद क्या है, आपका इंटरनेट काफ़ी हद तक जो है बच जाएगा। इसके बाद व्हाट्सएप के अंदर भी आपको कई सारी ऐसी सेटिंग मिल जाएगी जिसके अंदर जो आप डाटा बचा सकते हो। और बैकग्राउंड में जो भी ये रिसेंट पेज है ये भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसे ये हो गया, इसको यहाँ से आपको हमेशा जितने भी आपके पेज है सारे सारे पेज को आपको क्लियर कर देना। बस इतना सेटिंग करने के बाद आपका जो इंटरनेट है वो काफ़ी हद तक जो है बच जाएगा। दूसरा, आपका अगर आपके पास एयरटेल का सिम है तो आप एयरटेल thanks app को डाउनलोड कर सकते हो अपने डाटा को ट्रैक करने के लिए। वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, यहाँ पर देख लीजिए, मैं डाल देता हूँ एयरटेल, ये वाला एप्लीकेशन जो आप है डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास जियो है तो आप माई जियो एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। ये एप्लीकेशन जो आपको काफ़ी हद तक जो है आपका फ़ायदा करेंगे, ये वाला एप्लीकेशन आप देख लीजिए। और अगर आप वी आई हैं तो वी आई का भी एप्लीकेशन होगा शायद, उसको भी आप जो है डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर आप देख लीजिए वाला एप्लीकेशन, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होगा कि जो भी आपका data use होगा या फिर कितना बचा है वो सारा कुछ जानकारी आपको इस एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएगी। तो I hope आपको ये छोटा सा वीडियो भी अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। हाँ, मैं वीडियो थोड़ा देर से बनाता हूँ या फिर थोड़ा लंबा बनाता हूँ, क्योंकि मैं जो भी चीज़ है वो काफ़ी हद तक जो आपको समझाने की पूरी कोशिश करता हूँ। तो मिलता हमारे किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।